आपके लिए में ये वीडियो में चैक्ता नमबर 6 जो की इन ओर्गेनिक में से एक है इन ओर्गेनिक में चैक्ता नमबर 6 जो की इन ओर्गेनिक में आपको जो बहुत रिलेटव इंपोर्डन्ट क्विस्टन्स है जो की फ्रिक्वंटली पूछे गया है उसके बारे में हम डिसकस करेंगे चले टो डेकते हैं इन दिस चैप्तर वी आर गुएंग तो लर्न अबाउट इस ओर्गेनिक में आपके आपके अवेलेबल है आप उसे पर सकते हैं दूसरा जो क्विस्टन्स है वो है क्लेक्टर्ज विच इस यूज़ इन फ्रोट फ्लोटेशन में धर वो भी मैंने इस वीडियो में आपको मेंशन किया आप पेज में देख सकते हैं दूसरा जो है डिप्रेशन्स इन फ्रोट फ्लोटेशन प्रोसेस तो वो एक पेज नमबर 149 पे है 150 पेज पे आपके लिए एक और क्वेस्टन है जो भी मैंने बॉक्स किया है वो उसमें जो बॉड में पुछेगे क्वेस्टन से उसके रिलेटेड है So, first question on 150 page number what is the significance of NOH in a leaching process of aluminum extraction Second most important question that is a NACN in extraction of gold that is ZN extraction of silver So, यहाँ पे जो M करके लिखा है वो है M G metals कोई भी आप इसे लेख सकते है Silver हो या कोई भी अब आजाता है page number 151 पे तो 151 पे silicon oxide in extraction of a copper from a copper mat तो यह यहाँ पे 6.12 और box करके भी दिया हुआ है दूसरा जो most important question है वो है पाइरो मेटालोजी क्या है और उसके नीचे जो एक box किया है उसमें delta जी कब positive है और कब negative होगा उसके बारे में है अब आजाते है page number 155 पे 155 पे यहाँ पे बहुत सारे reaction दी हुए जो पीछे भी दी है तो उसका question ऐसे पूछा जाएगा write the reaction taking place in the different region of furnished in iron extraction तो furnished में different process distance step पे कैसे होता है तो reaction है step wise वो लिखनी है उसके नीचे एक और question है जो आपको पूछा जाता है pig iron क्या है, cast iron क्या है, rot iron क्या है, copper matte क्या है तो यह सब 156 page number पे available है अब आजाते हैं हम 157 page number पे वहाँ पे दिया है blister copper जो भी assertion reason में भी पूछा जाता है अब आजाते हैं हम page number 158 पे तो यहाँ पे एक aluminium की process दी है इसे हम cryolide in hell horal process भी बोलते हैं वह एक important question है, उसके नीचे एक और है graphite rod in electrolytic reduction तो यह सब अवेलेबल है 158 page number पे 159 page पे electrolytic refining of copper वह भी आप एक बार पल लीजे अब आजाते हैं most important question that is the john refining तो इसका principal example आप एक बार refer कर लीजे उसके नीचे है copper from in extraction of nickel for mond arkyal process और उसके नीचे one arkyal matter भी दी है तो जैसे ही आपने डीखा कि मैंने page wise एक page में से कौन-कौन से question जो पूछे गए है recently exam में वो सब हमने आज किया तो chapter number six general principle and processes of isolation of element यह सारे questions भी आप कर लोगे तो भी इस chapter में से बहुत कुछ ऐसा है जो भी पिछले कई सारे papers में पूछा गया है so okay then आज के लिए सिर्फ इतना ही standard 12 के लिए और एक वीडियो आएगी वो organic chemistry के उपर होगी इसके लिए क्या करना है आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ और सिर्फ सस्क्राइब कीजिए हमारा चैनल और प्रेस कीजिए बेल आइकन क्यूंकि जब भी आपको नया वीडियो आए तो आपको notification मिले stay tuned with us thank you